गौशालाओं में गाय आपने बहुत देखी होंगी, लेकिन ऐसी बेहतरीन देसी गाय शायद ही देखी हो। लेकिन दूसरी तरफ ज्यादातर गौशालाओं में गायों की सेहत अच्छी नहीं रहती है, इसके क्या कारण है ये भी सुन लीजिए।
जहाँ प्रेम नहीं है, भाव नहीं है, वहाँ गौशालाएं नहीं चलेंगी। अभी पीछे ही कुछ दिन पहले एक प्रोग्राम में जाना हुआ जहां नंदीशाला का उद्घाटन था और खुद एक गौशाला के प्रधान जी ने दो घंटे तक लंबा स्पीच दिया और तब उत्सुकता भी हुई उनकी, गौशाला देख के आए, खूब तालियां बजी और अच्छी अच्छी बातें गौ सेवा के प्रति उन्होंने बताई। जब धरातल पे गए तो गाय के लिए ऐसी ऐसा चारा डाल रखा था जो हम कूड़े में भी नहीं डालते।
नमस्कार दोस्तों, गौशाला कैसे चलाई जाती है हमें सीखना चाहिए आशीष अग्रवाल जी से। इनकी गौशाला कैसी है आपको ये भी बताएंगे और ज्यादातर गौशालाओं की हालत क्या है ये भी आपको बताएंगे। इनका कहना है कि अगर ऐसी ही स्थिति चलती रही तो गाय एक दिन आपको देखने को नहीं मिलेगी और वो समय ज्यादा दूर नहीं है। जी हाँ, ये कड़वा सच है और ये इनका अनुभव है। ये वीडियो हम इसलिए बना रहे हैं कि ज्यादातर लोग गौ सेवा करना चाहते हैं या अपने आप को गौ सेवक कहते हैं, लेकिन प्रैक्टिकली गाय की क्या स्थिति है, गौशालाओं में क्या स्थिति है, वो जानकर आपको लगेगा कि वास्तव में गौ सेवा जो होनी चाहिए वो होती नहीं है। क्या स्थिति बाकी गौशालाओं की है और इनकी गौशाला कैसी है, दोनों का अंतर आपको जरूर देखना चाहिए, क्योंकि जैसा हमने कहा गौशालाएं यदि आप चला रहे हैं तो इस तरह से चलाइए जैसे आशीष अग्रवाल जी चला रहे हैं। Technical Farming चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबाएं ताकि आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आशीष जी नमस्कार।
नमस्कार नमस्कार।
आपने बताया कि गौशालाओं की स्थिति ज्यादातर में आप विजिट कर रहे हैं वो नहीं है जो होनी चाहिए। पहले तो आप बताइए आपकी गौशाला की क्या स्थिति है और कैसे शुरुआत की आपने? जी
देखिए, शुरुआती दौर आज से छः साल पहले शुरुआत हुई थी गौशाला की, और तब देखिए गौशाला में क्या रहता है, फाइनेंस की दिक्कत रहती है और पैसे के अभाव में जिन गौशालाओं में कार्य नहीं हो पा रहे या अच्छा चारा नहीं डाल रहे वहाँ की स्थिति तो हम समझ भी पाते हैं। लेकिन बहुत सी गौशालाएं ऐसी हैं जहाँ फंड तो बहुत अधिक मात्रा में आता है लेकिन गौसेवा के नाम पे सिर्फ धोखा किया जाता है। अभी पीछे ही कुछ दिन पहले एक प्रोग्राम में जाना हुआ जहां नंदीशाला का उद्घाटन था और खुद एक गौशाला के प्रधान जी ने दो घंटे तक लंबा स्पीच दिया और तब उत्सुकता भी हुई उनकी, गौशाला देख के आए, खूब तालियां बजी और अच्छी अच्छी बातें गौ सेवा के प्रति उन्होंने बताई। जब धरातल पे गए तो गाय के लिए ऐसी ऐसा चारा डाल रखा था जो हम कूड़े में भी नहीं डालते और इतनी बीमार गाय पड़ी थी और कोई ध्यान देने वाला नहीं था। अब समस्या कहाँ आती है, वो प्रेम नहीं करते। जहाँ प्रेम नहीं है, भाव नहीं है, वहाँ गौशालाएं नहीं चलेंगी। और अभी सरकार ने भी अनुदान देना स्टार्ट कर दिया है हरियाणा में भी, तो ये अनुदान एक तरफ से तो सरकार की तरफ से तो अच्छी पहल है, लेकिन गाय के लिए ज्यादा अच्छा भी नहीं है, क्योंकि लोग गाय की संख्या पूरी रखने के लिए धड़ाधड़ गौशालाओं में गाय ठोस रहे हैं और वो गाय परवाह उनको है नहीं कि मरे या जिए, बस उनकी संख्या पूरी हो जाए, इसलिए वो गाय मर रही हैं, दिन और रात मर रही हैं। यदि आप रिकॉर्ड देखेंगे आसपास की गौशालाओं के या हरियाणा क्षेत्र या पूरे देश की गौशालाओं के, जहां पे प्रति गाय अनुदान सरकार देती है, वहां सिर्फ गौशालाएं संख्या पूरी करती हैं कि भाई कैसे भी गाय की संख्या पूरी हो जाए, जितना उन्होंने सरकारी रिकॉर्ड में दिखा रखा है। उनको इस बात से मतलब नहीं है कि गायें यहाँ ज्यादा रोक लेंगे तो मरेंगी या बचेंगी। आप ये मान के चल लीजिए, ऐसा यदि चलता रहा तो आपको दावे के साथ कह सकता हूँ, गौ माताएं हरियाणा से पाँच या दस साल में मात्र ही चुनिंदा कुछ गौशालाओं में बचेंगी, और वो भी बचेंगी वहीं जहां अच्छा रख रखाव होता होगा।
क्या स्थिति है? क्या क्या आपका कहना है कि गौशालाओं में गाय मर जाती हैं या देखभाल के अभाव में होता है, कैसे, क्या स्थिति है?
वो सब गौशालाओं की अलग अलग समस्याएं होती हैं। जहां फंड की कमी है, जहां लोगों का ध्यान कम है, वहां की तो हम मानते हैं कि भाई वहां चलो लोग संघर्ष कर रहे हैं, लेकिन जहां पैसे ज्यादा हैं उनको तो पूरा तन मन धन उनको गौमाता के लिए समर्पित कर देना चाहिए। और आज से ये हमने अनुभव किया है कि एक चाय पिलाने तक के पैसे गौशाला में नहीं थे, आज हम डेढ़ सौ से दो सौ लोगों को खाना खिलाते हैं और वृद्धाश्रम भी चलाते हैं, और जो भी कार्य हमसे संभव हो पाता है बन पड़ता है। गरीब कन्याओं की शादी का कार्य गाय है तभी संभव हो पा रही है, वृद्धों की सेवा गाय है तभी संभव हो पा रहा है, अन्य जीव जंतुओं की सेवा, और तभी हम भोजन खिला पा रहे हैं। तो गाय साक्षात एक देवता है, आप इनकी पूजना कीजिए वैसे ही जैसे आप अपने कुल देवता को पूजते हैं।
कितनी गाय हैं अभी आपके पास इस गौशाला में?
अभी हमारे पास साढ़े सात सौ गौमाताएं हैं और हमारे पास जगह की काफी कमी है, फिर भी हमने जगह मोल ली है और सभी के सहयोग से मोल ली है, जिसमें हमने आधा एकड़ जमीन और ली है जिसमें हम और गायें बढ़ाएंगे। और इच्छा तो ये है कि हम लाखों गायें रखें, पर क्षमता बढ़ेगी तभी ये कार्य हो पाएगा।
तो एक जो आपने बताया कि गाय कम होती जा रही है, क्यों कम होती जा रही है?
गाय एक तो ब्रीड पे ध्यान नहीं दिया जा रहा, एक तो वो घर घरों में जब तक हैं तभी तक अच्छी रहेंगी। इससे अच्छी स्थिति बाहर वाली गायें भी काफी अच्छी हैं जो बेसहारा घूम रही हैं काफी गौशालाओं से। जैसे सौ में से पिचानवे गौशालाएं ऐसी हैं जहां आप गायें छोड़ दीजिए, एक महीने बाद गायें मर जाएगी। इससे अच्छा तो वो बाहर रहती हैं, जहां वो कम से कम आप कभी भी देखेंगे तो बाहर की गायें हष्ट पुष्ट आपको मिलेंगी बजाय की गौशालाओं की गायें के, क्योंकि वहाँ प्रेम का अभाव है और प्रेम चाहिए गौमाता को। अन्य किसी भी जीव को सिर्फ आप भोजन दीजिए, आप पानी दीजिए, वो खुश रहेगा। लेकिन गौमाता ये है कि आप भोजन और पानी से व्यवस्था नहीं बनेगी, इनको आपको प्रेम देना होगा और माता है तो प्रेम इनको चाहिए ही चाहिए।
तो मतलब यह है कि गौशालाओं में देखभाल के अभाव में गाय मर जाती हैं, हर साल मोर्टेलिटी होती है। आपके यहाँ क्या स्थिति है?
हमारे यहाँ गौमाताएं जो एक्सीडेंट गौमाताएं आती हैं उनकी ही मोर्टेलिटी रेट ज़्यादा है। वैसे तो कोई गौमाताएं हमें ध्यान ही नहीं है कि वो चल बसी। बाकी आप देख सकते हैं गौमाताओं की Sehat, वो ही आपको बता देंगे कि ये कितना लंबा जीती हैं और कितना खुश हैं ये गायें।
तो आपने जब शुरुआत की थी फिर क्या क्या बढ़ाया, कैसे बढ़ाया, क्या स्थिति थी?
शुरुआत में ए, हम दोस्त आए थे यहाँ पे, तो हमने देखा कि गाय की स्थिति बड़ी खराब है और सच में गौशाला चलाना एक काम मुश्किल का भी काम है, इतना आसान भी नहीं है। और दूसरा, यदि लोगों का भाव जोड़ने में यदि आप कामयाब रहे और गौमाता से प्रेम करने लगे तो फिर हमें नहीं चलाना, ईश्वर खुद हर काम कार्य को आपसे पहले करवाता है, आपको बस शुरू करना होता है। हमारे दोस्त भी हैं नवनीत शर्मा जी और सोनू सेन जी, जिन्होंने भी कंधे से कंधा मिलाकर हमारा साथ दिया और सभी ने ही साथ दिया है। आप गौमाता के लिए किसी से आप मदद के लिए पूछ लो या फिर किसी को सलाह दे दो, वो बोलेगा हाँ हम कार्य करेंगे। और ये भारत है, भारत देश गौमाता का सदा ऋणी रहा है और इसको माँ का दर्जा देने वाला देश भी भारत ही है। और माँ का दर्जा देने की हैसियत हमारी है नहीं, ये स्वयं ही माता है, क्योंकि बचपन में माँ के बाद जिसका दूध बच्चे पीते हैं वो गौमाता, एक औषधालय गौमाता, एक रसायन शास्त्र गौमाता और एक आजीविका का साधन गौमाता और एक प्रेम और करुणा की मूर्ति गौमाता।
तो दोस्तों, जैसा आशीष अग्रवाल जी ने बताया कि भाव की बात है, ये इस गौशाला के प्रधान है और जब इन्होंने ये जिम्मेदारी संभाली थी तब गौशाला की हालत बड़ी दयनीय थी, डेढ़ सौ दो सौ गाय बची थी, लेकिन चार पांच साल में ही इन्होंने इतनी लगन से सेवा की कि आज अगर आप यहाँ गौशाला में आकर देखेंगे तो ये देश की बेहतरीन गौशालाओं में से एक बन गई है। साफ सफाई की व्यवस्था हो, गाय के चारे भोजन की व्यवस्था हो, पानी की व्यवस्था हो, इनके रहने की व्यवस्था हो, सारी व्यवस्थाएं उत्तम दर्जे की हैं। और इसके साथ साथ अब इन्होंने यहाँ जो भी आते हैं भोजन होता है उनके लिए और भी व्यवस्थाएं जोड़ी हैं और गाय के लिए औषधालय भी है। तो धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं और यहाँ इन्होंने कुछ लोगों के रहने की व्यवस्था की है ताकि कोई बाहर से गौ सेवा करना चाहता है यहाँ रुक सकता है, कुछ दिन रुके, गौ सेवा करे, यहाँ के वातावरण में आनंद ले। ये वीडियो हमने इसलिए दिखाया है कि ऐसे अगर आशीष अग्रवाल जी चार पाँच साल में अपनी गौशाला का कायाकल्प कर सकते हैं तो जिनके पास संसाधन भरपूर मात्रा में है, जमीन बहुत है, अगर वो लगन करें, इच्छा करें तो वहाँ बहुत बेहतरीन व्यवस्था हो सकती है। नंबर हमने दिया हुआ है, बात करके आप इनसे सलाह लें और जिसके पास भी जिम्मेदारी है गौशाला चलाने की, कृपया वो अपनी जिम्मेदारी को इसी तरह निभाएं तो जाकर के गौशालाओं की हालत अच्छी हो पाएगी। जिसे हम गौमाता कहते हैं, जो गौ प्रेमी है, उनके जो भाव है वो, वो तभी सार्थक होंगे जब इस तरह से गौशाला चलाई जाएगी। जुड़े रहिए Technical Farming से। नमस्कार, जय हिंद।
अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।